2024 के लोकसभा चुनाव के लिए कांग्रेस हर बिंदु पर तैयारी कर रही है, फिर चाहे वो भारत जोड़ो यात्रा हो या फिर राष्ट्रीय अधिवेशन, हर बिंदु पर कांग्रेस गौर करके ही फैसला ले रही है। लेकिन इस चुनाव में क्या और विशेष तैयारी कांग्रेस कर रही है या करेगी जो पिछले चुनावों में हुई गलतियों को सुधारेगा, उस पर अधिक बातचीत करने के लिए हमारे साथ कांग्रेस कमेटी के सचिव और बिहार के प्रभारी व पूर्व विधायक अजय कपूर मौजूद हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
तो आ, सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे कि आप हर एक बड़े अधिवेशन में कांग्रेस के हर एक महत्वपूर्ण जो सम्मेलन रहे हैं उनका हिस्सा रहे हैं। आ, जो अभी भारत जोड़ो यात्रा रही या राष्ट्रीय अधिवेशन रहा, क्या फ़ायदा मिलेगा इससे?
देखिए, इस देश में आज हमारे नेता आदरणीय राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा करी, चार हज़ार किलोमीटर पैदल चलकर। उसमें कई जगह मैं भी उसमें हिस्सा बना। मुझे ऐसा लगता है कि ऐसा नेता के रूप में, कार्यकर्ता के रूप में जो हमारे नेता ने इस यात्रा से इस देश को जोड़ने का काम किया है, नफ़रत को मिटाने का काम किया है, प्रेम को बढ़ाने का काम किया है, देश की एकता अखंडता के लिए काम किया है। देश को नीचे आज क्या परिस्थितियाँ हैं, महँगाई से आदमी तराई तराई कर रहा है, लोग परेशान हैं, उनको गले लगाकर, उनसे मिलकर, लाखों करोड़ों लोगों से मिलकर इस देश की नब्ज़ को जानने का काम किया और उनकी आवाज़ को उठाने का काम किया। उनकी आवाज़ बनकर फिर से एक बार लड़ाई लड़ने का, संघर्ष करने का काम हमारे नेता आदरणीय राहुल गांधी ने किया है।
जी, साथ में आप रहे, कई राज्यों में ये यात्रा गई और काफ़ी समय तक साथ रहे, कैसा अनुभव रहा?
मुझे लगता है कि इससे अच्छा अनुभव नहीं हो सकता कि हमारे नेता ने इतनी मेहनत करी, गांव-गांव 24 घंटे, 20 घंटे, 15 घंटे पैदल चलकर कहीं पर भी किसी व्यक्ति, चाहे बच्चा, बूढ़ा, जवान, नौजवान, लड़की, किसी भी समाज के हर वर्ग को मिलने का काम किया, समाज की हर आवाज़ को उठाने का काम किया, गरीब से लेके किसी भी तरह की भी कोई जो भी त्राई त्राई कर रहा था, जिसने जो बात बोली है उसको सुनने का काम किया और उस आवाज़ बनकर इस देश की आवाज़ में उनकी आवाज़ उठाने का काम हमारे नेता आदरणीय राहुल गांधी करेंगे। और मैं उस 24 के चुनाव को जो आपका प्रश्न है उसी से देखता हूँ, उस आवाज़ से इस बार का 24 का चुनाव होगा और वो राहुल गांधी की आवाज़ होगी, इस देश की 130 करोड़ लोगों की आवाज़ होगी।
जो राष्ट्रीय अधिवेशन अभी रहा उसका क्या फ़ायदा मिलेगा?
देखिए, राष्ट्रीय अधिवेशन, AICC का अधिवेशन, उसमें आपको आगे क्या प्लानिंग करनी है, हमारे दूसरे राज्यों में चुनाव है, 24 का चुनाव है, तो पार्टी का एजेंडा होता है, उस पार्टी के एजेंडे में अपने पूरे AICC मेंबर के साथ, हज़ारों लोगों के साथ प्रस्ताव बनाकर उसमें अपना काम कैसे आगे करना है और किस तरह से हमें आने वाले समय में इस देश में लोगों की आवाज़ को उठाना है, इसका एजेंडा तय होता है।
अलग अलग राज्यों में के भी चुनाव हैं और केंद्र का भी चुनाव है, जो भारत जोड़ो यात्रा हुई, क्या इसका असर अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग रहेगा?
बिल्कुल रहेगा और ये पूरे देश में रहेगा। अभी हमारे नेता ने उसमें ये भी एक प्रस्ताव पास हुआ है कि ये भारत जोड़ो यात्रा अभी भी आगे बढ़ेगी। ये सिक्किम से लेके गुजरात तक फिर चार हज़ार किलोमीटर की यात्रा हमारे नेता करेंगे और पूरे देश में इस आवाज़ को उठाने का काम करेंगे। पूरे देश में मुझे ऐसा लगता है कि इस यात्रा से एक नई क्रांति आएगी और एक देश को नई दिशा मिलेगी और देश में बदलाव होगा।
उत्तर प्रदेश के लिए क्या ज़रूरी है जो कांग्रेस के लिए बेहतर हो?
उत्तर प्रदेश के लिए भी सब लोग मिलकर काम करें, जनता के बीच में जाएं। हमारी हाथ जोड़ो जो काम है, इस समय हाथ जोड़ो अभियान चल रहा है, इसमें जगह जगह घर घर जाकर कांग्रेस के कार्यकर्ता घर घर जाएंगे और अपनी बात को और अपने नेता की बात को कहेंगे।
अभी जो माहौल चल रहा है, ये महंगाई को लेकर कांग्रेस आवाज़ बुलंद कर रही है, तमाम मुद्दे हैं, उन पर क्या कुछ कहना है आपका?
देखिए, महंगाई इस समय चरम सीमा पर है। महंगाई आ, दो दिन पहले ही सिलेंडर बढ़ गया है। होली का देश में त्यौहार है, लोग अपने घर में चूल्हा जलाना चाहते हैं, लेकिन इस सरकार ने चूल्हे को बंद करने का काम किया, हर गृहिणी को नुकसान करा, गैस का पचास सौ रुपये, तीन सौ रुपये दाम बढ़ाया और इससे मुझे लगता है कि और तराई तराई बढ़ी है। हर घर में इसकी आवाज़ गूंजेगी और महंगाई की आवाज़ गूंजेगी।
सोनिया गांधी के करीबी बताए जाते हैं आप, और कहा जा रहा है कि इस बार महासचिव की जिम्मेदारी भी आपको दी जाएगी।
देखिए, हम कांग्रेस के कार्यकर्ता, हम पैदाइशी, हमने हमेशा इस पार्टी के, हम अपने नेता के साथ हैं। हमें क्या बनाया जाएगा क्या नहीं है मुझे नहीं मालूम, लेकिन हम अपने नेता के साथ निष्ठा के साथ पूरी जिम्मेदारी के साथ यहाँ के लोगों की सेवा में रहेंगे, पार्टी के प्रति समर्पित भाव से काम करेंगे और जो जिम्मेदारी, जो भी काम हमें एक कार्यकर्ता के रूप में मिलेगा उसे करेंगे।
आपका क्या मानना है कि किन-किन अहम चीज़ों को कांग्रेस को शामिल करना चाहिए अपने मुद्दों में, अपने घोषणा पत्र में, जिसका फ़ायदा वो मिले, चाहे अगर हम बात कानपुर की करें, प्रदेश की करें या देश की करें?
देखिए, इस समय बेरोजगारी, महंगाई, सबसे बड़ा मुद्दा इस देश में बेरोजगारी है, नफ़रत है, सांप्रदायिकता है, महंगाई है। इन सारे मुद्दों को हमारा नेता उठा रहा है और इसको दूर करने का ही संकल्प कांग्रेस पार्टी को लेना चाहिए।
अधिवेशन में भी आप साथ-साथ रहे, देखा गया, क्या कुछ वहाँ बातचीत हुई आपकी, चाहे फिर वो राहुल गांधी हो या सोनिया गांधी हो?
देखिए, सारे लोगों का मिलन होता है, इसमें साथ साथ सब लोग रहते हैं। जो पार्टी निर्णय करेगी देश हित में हमारे नेता लोग करेंगे, हम लोग उस पर काम करेंगे।
एक अंतिम सवाल ये कि आगे क्या रणनीति बनाई गई है या आगे क्या कुछ होगा?
देखिए, जनता के बीच में जाना है, जनता की आवाज़ को बुलंद करना है और एक बार फिर से नफ़रत यहाँ पर ख़त्म करनी है, प्रेम सौहार्द फिर से बनाना है, बेरोजगारी दूर करने का संकल्प जो है हमारे नेता का उसको पूरा करना है, महँगाई को दूर करना है, यही देश की सुख समृद्धि के लिए हमारी पार्टी ने चिंतन किया।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए।